गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप क्लास फाइव में पढ़ते हैं और आपने Jawahar navoday Vidyalay का फॉर्म भरा है या फिर आप भरने के बारे में सोच रहे हैं, तब ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। तो स्टूडेंट, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं जो कि टॉप टेन महत्वपूर्ण आपको प्रश्न लेकर आया हूं और ये जो है कि हर साल पूछे जाते हैं। ठीक, अगर नहीं भी पूछा जाएगा तब भी आपका जो है कि रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को जो है कि स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 26 यानी 26, तो 26 में से बी, सी, डी और ए। तो यहाँ पे आप जो बी, सी, डी देख रहे हैं ये सदृश है और ये सबसे अलग है। ये इसके सामने है, ये भी इसके सामने है और ये भी इसके सामने, यानी काला वाला भाग सामने सामने है और इसमें जो काला वाला भाग है इस साइड है और एक इस साइड है, तो ये वाला सबसे अलग है। और अगर हम प्रश्न नंबर 27 की बात करें यानी 27 की बात करें तो प्रश्न नंबर 27 में हमारा जो है कि बी वाला सही है। क्यों बी वाला सही है वो हम आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पर आप जो है कि प्रश्न नंबर ए, बी, सी और डी, तो इन सब में आप देख सकते हैं कि ये सबसे अलग है क्योंकि ये वृत्त के जैसा है, ये सब सदृश है, यानी ये सब एक समान जैसा कुछ न कुछ हद तक आपको दिख रहा है। यहाँ पे सीधी रेखा गई है, सीधी रेखा जाते हुए त्रिभुज बना है, यहाँ पर भी सीधी रेखा जाते हुए त्रिभुज बना है, यहाँ पर भी सीधी रेखा जाते हुए त्रिभुज बना है, यहाँ पे मतलब चतुर्भुज बना है यानी चार भुजा बना है। और यहाँ पे ये जो गया है रेखा ये त्रिभुज के जैसा बना है, ये मतलब वृत्त के जैसा बना है, इसलिए ये वाला जो है कि अलग है। तो प्रश्न नंबर बी वाला जो है कि बिल्कुल सही है, यानी ये सबसे अलग है। और अगर हम बात करें ट्वेंटी एट की, तो आप अट्ठाईस में देख सकते हैं कि अट्ठाईस में भी ये जो कि सदृश है, यानी ये आपको सामने ही दिख रहा है कि ये सबसे अलग है, बाकी ये सब जो है कि एक समान है। ये तीनों ए सी डी ये तीनों एक समान है, बी वाला सबसे अलग है। और अगर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन की यानी उनतीस की, तो प्रश्न नंबर उनतीस में हमारा कौन सा सही है? डी वाला सही है। क्यों सही है? क्योंकि यह एक पैंट है, पहनने मतलब यह पैंट है और ये सब शर्ट है, तो आप देख सकते हैं। और अगर हम प्रश्न नंबर थर्टी की बात करें यानी तीस की बात करें तो प्रश्न नंबर तीस में हमारा जो है कि कौन सा सही होगा? तो प्रश्न नंबर तीस में हमारा जो है कि ए वाला सही होगा। क्यों सही होगा वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो दो बिंदु है इसके इस साइड गुणा का चिन्ह है, ठीक, इसके भी इन दोनों बिंदु के सामने गुणा का चिन्ह है और इसके दोनों बिंदु के सामने गुणा का चिन्ह है, मगर इसमें क्या है, इसके सामने जोड़ का चिन्ह है, इसलिए ये वाला जो है कि सही है। आप ध्यान से देखिए, इसके सामने गुणा का चिन्ह है, इसके भी सामने गुणा का चिन्ह है और इसके भी सामने इन दोनों के जब ऊपर वाले सामने में गुणा का चिन्ह है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, पर इसके ऊपर वाले बिंदुओं के सामने ये जो कि प्लस का चिन्ह है, इसलिए ये वाला जो है कि बिल्कुल सही है। और अगर हम प्रश्न नंबर इकतीस की बात करें तो प्रश्न नंबर इकतीस में हमारा जो है कि सही होगा सी वाला सही होगा, ये सी वाला सही होगा। क्यों सही होगा तो ये भी हम आपको थोड़ा सा समझा देते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं आकृति ए, बी और डी एक समान त्रिभुज है और ये जो सी है ये क्या है, यह एक समकोण है, यानी इसका एक कोण जो है कि नब्बे अंश का है, बाकी ये सब एक समान है, इसलिए सी वाला जो है कि अलग है, ये सही माना जाएगा। और अगर हम प्रश्न नंबर बत्तीस की बात करें तो प्रश्न नंबर बत्तीस में हमारा जो है कि सही होगा डी। प्रश्न नंबर बत्तीस में हमारा डी वाला क्यों सही होगा वो भी हम आपको समझा देते हैं। यहाँ पर डी वाला अलग है, क्यों अलग है तो वो हम आपको बता देते हैं। जैसे यहाँ पर एक दो तीन चार, काली बिंदु चार है तो इसके भुजाएं भी चार हैं, एक दो तीन चार इसके भुजा हो गए, ठीक। यहाँ पे तीन बिंदु हैं तो इसके भी तीन भुजाएं हैं, एक दो तीन। यहाँ पर कितनी भुजाएं हैं, एक दो तीन चार पाँच, यानी इसके पाँच बिंदु हैं तो इसके भी भुजाएं जो है कि पाँच हैं। यहाँ पर तीन ही बिंदु है परंतु इसमें जो है कि भुजाएं कितने हैं, छः, इसलिए ये वाला सबसे अलग है और ये सही माना जाएगा। और अगर हम चलते हैं प्रश्न नंबर तैंतीस की तरफ तो हमारा प्रश्न नंबर तैंतीस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न नंबर तैंतीस में, तो प्रश्न नंबर तैंतीस में हमारा जो कि कौन सा सही होगा, वो सी वाला सही होगा। क्यों सही होगा, क्योंकि यहाँ पर आप एक वृत्त देख सकते हैं, फिर ऊपर जैसा वृत्त बना है वैसा इसके बीच में भी वृत्त बना है, इसमें जैसा चतुर्भुज बना है तो इसके अंदर भी चतुर्भुज बना है, यहाँ पर जब चतुर्भुज बना है तो इसके अंदर वृत्त बना है, यहाँ पर भी त्रिभुज बना है तो इसके अंदर त्रिभुज बना है, ये वाला अलग है। इसके अंदर जब चतुर्भुज बना है तो इसके बीच में वृत्त बना है, इसलिए ये वाला जो है कि अलग है। तो आप ऐसे पहचान लेंगे। और अगर प्रश्न तो स्टूडेंट अगर हम प्रश्न नंबर चौंतीस की बात करें तो प्रश्न नंबर चौंतीस में हमारा कौन सा सही होगा, डी वाला सही होगा। क्यों सही होगा, क्योंकि सामने ही आपको दिख रहा है, यहाँ पे सभी आप लोग आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको एक वृत्त दिख रहा होगा इसके इस साइड में, ठीक। तो यहाँ पर आप वृत्त दिख रहे हैं और इन सभी में जो वृत्त बन रहा है यहाँ पे मुंह इसका खुला हुआ है, सभी में देख सकते हैं कि खुला हुआ है। यहाँ पर यह एक पूरा पूरा वृत्त बन रहा है, इसलिए डी वाला में जो कि ये वाला बिल्कुल सही होगा। और अगर हम प्रश्न नंबर पैंतीस की बात करें तो प्रश्न नंबर पैंतीस में ए ए वाला सही होगा। क्यों सही होगा, क्योंकि ये सब अलग तरीके से बना है, ये सब लंबा लंबा बना है पर ये मतलब थोड़ा सा छोटा साइज में बना है, मतलब ये वाला अलग है, बाकी सब ये जो कि एक समान के जैसा है, इसलिए ये वाला जो है कि बिल्कुल सही है। तो स्टूडेंट आई होप कि आपको ये सब समझ में आ चुका होगा। तो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.